तो ये देखो प्यारे बच्चों, अगर इस वाले क्वेश्चन को करोगे तो इस क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है कि टू प्लेन मिरर्स हैं और एक दूसरे से 70 डिग्री पर इंक्लाइंस हैं। तो चलो मान लेते हैं दो प्लेन मिरर हैं और एक ये प्लेन मिरर एक दूसरे से इंक्लाइन है और ये इंक्लिनेशन ऐसा कुछ दिया हुआ है theta is equal to 70 degree. तो अगर ये थीटा 70 डिग्री यहाँ पे दिया हुआ है, आफ्टर रिफ्लेक्शन कहता है a ray of light incident one mirror, एक मिरर पे लाइट पड़ती है और जब एक मिरर पे पड़ती है यहाँ पे and reflect from the second mirror and parallel to the first mirror, the value of theta, मतलब एक मिरर पे लाइट रे पड़ेगी और दूसरे से अगर रिफ्लेक्ट होती है तो हमें थीटा की कैलकुलेशन करनी है। तो चलो मान लेते हैं ये जो पॉइंट है वो नॉर्मल है और इस मिरर का नाम एम वन रख देते हैं, इस मिरर का नाम एम टू रख देते हैं। तो एम टू पर ये लाइट रे इंसिडेंट हुई, this is the incident ray at light a point P, ठीक है ना, और ये यहाँ से कुछ एंगल पर इंसिडेंट हुई और दोबारा ये रिफ्लेक्ट हो के जो मिरर टू है उस पर पड़ी और मिरर टू से ये जो मिरर टू है इस पे जो नॉर्मल आ जाएगा कुछ ऐसा आएगा नॉर्मल, वो हमें ज़रूरत नहीं है, चलो बना देते हैं। तो जब ये वापस जा रही है तो ये मिरर फर्स्ट, ये वाली जो लाइन है दिस लाइन, वो मिरर एम वन के पैरेलल है, दिस इज पैरेलल, ठीक ना, जो फाइनल रिफ्लेक्टेड है मिरर एम वन के पैरेलल है। तो ये कहते हैं इस जो थीटा है, थीटा 70 डिग्री था, तो कैलकुलेशन क्या है, value of theta, reflection angle theta, हाँ थीटा डिग्री पे ये जो एंगल है वो थीटा है, तो इसी की वैल्यू हमें कैलकुलेट करना है। देखो जब ये, ये वाली लाइन जो मिरर एम वन है और ये जो फाइनल रिफ्लेक्टेड रे है ये वाली आपस में पैरेलल है, ध्यान देना एक बार, मतलब मैं फिर से बनाता हूँ, ये वाली लाइन यहाँ से तुम देखोगे, देखो ये वाली, ये वाली लाइन और ये वाली लाइन आपस में पैरेलल है, ठीक है ना। तो आपस में पैरेलल है तो जितना एंगल ये होगा उतना एंगल ये भी होगा, तो ये दोनों एंगल जो है वो सेम होंगे, ठीक है ना। तो अगर ये दोनों एंगल सेम होंगे यहाँ पे, तो उन सेम एंगल के लिए तुम अगर देखोगे तो एक काम करते हैं, तो ये एंगल अगर सेम है तो अगर ये एंगल थीटा है, ठीक है, ये एंगल अगर थीटा है, ये एंगल अगर थीटा है तो ये भी तो थीटा है जो कि 70 डिग्री होगा। अगर ये सॉरी ये 70 है तो ये भी 70 है, तो अगर ये 70 है तो ये भी 70 डिग्री ही होगा, ठीक है ना, क्योंकि ये, ये एंगल हमें पता नहीं है, ठीक है। आई होप कि आपको पढ़े होगे। अगर ये प्लेन मिरर है और ये नॉर्मल है तो ये एंगल अगर यहाँ से आई और इधर चली गई तो अगर ये एंगल अल्फ़ा है तो ये कितना हो जाएगा 90 माइनस अल्फ़ा, तो ये कितना हो जाएगा, ये भी हो जाएगा 90 माइनस अल्फ़ा, तो ये कितना हो जाएगा अल्फ़ा। तो ये वाला एंगल इसके बराबर होता है। तो ये अगर 70 है तो ये भी 70 है, तो अगर ये 70 है तो ये एंगल जो है ये 70 और ये टोटल 180 डिग्री है। ध्यान देना यहाँ पे ये टोटल, ये वाला टोटल 180 डिग्री, तो 70 और 70 अगर तुम देखोगे यहाँ से तो हाँ इस छोटे वाले ट्रायंगल में आ जाओ, इस छोटे वाले ट्रायंगल में, इस छोटे वाले, अगर ये थीटा है तो ये भी कितना है, थीटा है। तो अगर ये 70 है और 70 है तो 140, तो ये आ गया 40। इस वाले ट्रायंगल में आ जाओ तो अगर ये 70 है तो ये भी 70 है, तो ये आ गया 40, ठीक है ना, 40 डिग्री। तो ये, ये पूरा 90 है, ये पूरा 90 है, ये पूरा 90 है, देख रहे हो, ये पूरा 90। तो 40 plus theta is equal to 90, तो जो थीटा की वैल्यू आ जाएगी 90 माइनस 40, दैट इज यहाँ से 50 डिग्री आ जाएगी थीटा की वैल्यू। मतलब अपने पास डी ऑप्शन सही है। Thank you.